नमस्कार साथियों, जैसा कि आपको पता है कि कर्मचारियों की मांगें लंबे समय से चली आ रही हैं। आज इन मांगों ने एक नया मोड़ ले लिया है। 18 माह बकाया DA एरियर जो कोरोना काल में रोका गया था, कर्मचारी एआईसीपीआईएन इंडेक्स के आंकड़ों के आधार पर महंगाई भत्ते में तीन परसेंट की बढ़ोतरी व फिटमेंट फैक्टर को बढ़ाने की मांग कर रहे हैं और काफ़ी लंबे समय से कर रहे हैं। इस संबंध में कई बार मीटिंग्स भी हो चुकी हैं और आश्वासन भी मिला था कि जल्द सरकार कर्मचारियों की मांगों को पूरा करने का काम करेगी। आखिरकार 55 लाख से ज़्यादा केंद्रीय कर्मचारियों तथा पैंसठ लाख से ज़्यादा पेंशनर्स के लिए वो दिन आ गया है जिसका वो लंबे समय से इंतजार कर रहे थे। दोस्तों, खबरों को जानेंगे विस्तार से, उससे पहले सभी केंद्रीय कर्मचारी व पेंशनर्स का आपके अपने भरोसेमंद चैनल प्रेजेंट टीवी पर बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ में यदि आपने पहली बार चैनल पर विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों यदि आप लोगों के लिए कोई न्यूज निकल के आती है आप लोगों से जुड़ी तो सबसे पहले आपको इस चैनल पर मिल जाए। सरकारी कर्मचारी काफ़ी बीते समय से अपना फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की मांग कर रहे थे। फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से कर्मचारियों की सैलरी में अच्छा इजाफा हो जाएगा और अगर मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो 31 मार्च तक सैलरी में इजाफा हो सकता है, यानी कि फिटमेंट फैक्टर बढ़ सकता है। सरकार 31 मार्च से पहले फिटमेंट फैक्टर बढ़ा सकती है। कर्मचारी फिटमेंट फैक्टर को 2.57 गुना से बढ़ाकर 3.68 गुना बढ़ाने की मांग कर रहे हैं। अगर सरकार फिटमेंट फैक्टर बढ़ाने की घोषणा करती है तो कर्मचारियों के वेतन में बहुत ही ज़्यादा बढ़ोतरी होने वाली है। दरअसल फिटमेंट फैक्टर बढ़ने से बेसिक सैलरी बढ़ जाएगी और न्यूनतम वेतन अठारह हज़ार से बढ़कर छब्बीस हज़ार हो जाएगा, जिससे वेतन में सीधा सीधा आठ हज़ार का इजाफा हो जाएगा। और साथ ही साथ कर्मचारियों का अठारह माह का जो बकाया DA है, बकाया DA एरियर है, वो भी मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना। सरकार DA पर, बकाया DA पर एक बहुत ही जल्द Meeting करने वाली है। Meeting में चर्चा होगी कि इनको कितना DA दिया जाए, कितने दिनों का दिया जाए और कितना दिया जाए, इस पर चर्चा होगी। और चर्चा होने के बाद हो सकता है कि आपको DA भी मिल जाए, जिससे कि Meeting के बाद कर्मचारियों को DA के उसके जो फिटमेंट फैक्टर बढ़ने के साथ साथ आपकी सैलरी में तो इजाफा हो ही जाएगा, साथ ही साथ इनका जो DA मिल जाता है तो कर्मचारियों के पास एक साथ बहुत ज़्यादा पैसा आ जाएगा। तो दोस्तों, यदि आप लोगों को ये न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें।